हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी मित्र में। तो आप सभी कैसे हैं? तो बिल्कुल अच्छे होंगे और तैयारी भी ज़ोर शोर से चल रही है बिहार BPSC शिक्षक भर्ती की परीक्षा की तैयारी। तो हम लोग जो है क्लास सिक्स की बुक पढ़ रहे थे history. तो history में हमने एक अध्याय देख लिया था। आज हम लोग दूसरा अध्याय देखेंगे जिसका शीर्षक है क्या, कब, कहां और कैसे। ठीक है, तो चलिए आइए जानते हैं क्या, कब, कहां और कैसे। सोनी का सवाल। सोनी अपनी सहेली पिंकी के साथ टेलीविज़न देख रही थी। टेलीविज़न पे दिखाया जा रहा था कि मानव धरती पे हजारों साल से रह रहा है। सोनी सोचने लगी और पिंकी से बोली, इतने बरसों पहले क्या हुआ होगा, यह कोई कैसे जान सकता है? पिंकी जो सोनी से पाँच वर्ष की बड़ी थी, इस प्रश्न का उत्तर वो निम्न तरीके से देना शुरू की। ठीक है, यानी निम्नलिखित तरीके से वो देना शुरू की। हजारों साल पहले क्या हुआ था यह कैसे पता लगाएं? कल क्या हुआ था यह जानने के लिए हम रेडियो, टेलीविज़न या फिर अखबार की मदद लेते हैं। रेडियो, टेलीविज़न या फिर अखबार की मदद लेते हैं। दस बीस साल पहले क्या हुआ था यह हम अपने माता पिता, दादा दादी या नाना नानी से जान लेते हैं। लेकिन हजारों वर्ष पहले क्या हुआ था इसकी जानकारी हमें इतिहास से प्राप्त होती है। ठीक है, हजारों वर्ष क्या हुआ था इसकी जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? तो इतिहास से प्राप्त होती है। यथा हमारे पूर्वज कौन थे, कहाँ रहते थे, वे क्या खाते थे और कैसे कपड़े पहनते थे, अतीत से लेकर वर्तमान तक की जानकारियाँ हमें इतिहास में मिलती है। तो कहाँ तक की जानकारी हमें मिलती है इतिहास में? अतीत से लेकर वर्तमान तक की जानकारी हमें कहाँ मिलती है? इतिहास में मिलती है। जब आप ये क्लास देख रहे हैं तो साथ में आप एक पेन और कॉपी भी लेके बैठेंगे। जहाँ भी आपको लगे इम्पोर्टेंट है वहाँ आप नोट करते जाएं। वैसे मैं बताऊंगी कि ये इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो इस तरह से क्या होगा, अगर आप नोट करेंगे तो आपके लिए एक शॉर्ट नोट्स तैयार हो जाएगा। वैसे क्वेश्चन आंसर भी हम लोग लेके आएंगे बहुत जल्द ही, तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है, क्वेश्चन बनाना पड़ता है। तो बिल्कुल हम लोग कोशिश कर रहे हैं बनाने की, जब वो बन जाएगा तो बिल्कुल आप लोग के लिए आएगा वो क्वेश्चन। ठीक है, चलिए, अध्ययन का काल निर्धारण कैसे करें? अतीत से लेकर वर्तमान तक विभिन्न घटनाओं का तिथि क्रमानुसार अध्ययन एवं विश्लेषण ही इतिहास का विषय है। इस काम को आसानी के लिए इतिहास को कालखंडों में बांटा जाता है। किसमें? कालखंडों में बांटा जाता है। सामान्यतः तीन कालखंड निर्धारित किए जाते हैं, प्राचीन, मध्य एवं आधुनिक। यहाँ पे इम्पोर्टेंट है कि इतिहास के कालखंडों को कितने कालों में निर्धारित किया गया या कितने कालों में बांटा गया है, तो तीन काल में। ठीक है, प्राचीन, मध्य एवं आधुनिक।
किंतु यह ध्यान रखना आवश्यक है कि ऐतिहासिक प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है और यह विभाजन इस प्रक्रिया में कहीं भी बाधा नहीं बनते हैं। प्रत्येक ऐतिहासिक युग की अपनी विशेषताएं होती है। प्रत्येक ऐतिहासिक युग की क्या होती है? अपनी विशेषताएं होती है। भारत में प्राचीन काल मानव जाति के आरंभिक क्रियाकलापों से आठवीं शताब्दी के पूर्वार्ध यानी कि 700 से 750 ईस्वी तक निर्धारित किया जाता है। ठीक है, इसके आरंभिक चरण को पूर्व ऐतिहासिक काल कहा जाता है और इसी के आरंभिक चरण को क्या कहते हैं? पूर्व ऐतिहासिक काल कहते हैं, क्योंकि उस युग की घटनाओं का कोई क्रमबद्ध लिखित इतिहास उपलब्ध नहीं है। इस काल में मनुष्य ने आग एवं पहियों का उपयोग सीखा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपकी इम्पोर्टेंट लाइन शुरू हो रही है। इस काल में, किस काल में? पूर्व ऐतिहासिक काल में या फिर आरंभिक चरण में मनुष्य ने क्या सीखा? मनुष्य ने क्या सीखा? तो मनुष्य ने सीखा है, हाईलाइट में कर देती हूँ, आग का एवं पहियों का उपयोग सीखा, खेती एवं पशुपालन सीखा। इसी समय गांव एवं कस्बों तथा शहरों का विकास हुआ। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में सुसंगठित राज्यों का निर्माण आरंभ हुआ और कालांतर में विशाल साम्राज्य की स्थापना हुई। छठी शताब्दी ईस्वी तक आते आते इन साम्राज्यों का विघटन होने लगा और पुनः छोटे छोटे राज्य अस्तित्व में आने लगे। आठवीं शताब्दी के मध्य 750 ईस्वी तक राज्य धीरे धीरे कमजोर पड़ने लगे, परंतु व्यापार एवं नगरों का विकास फिर से हुआ। ग्यारहवीं शताब्दी तक नए सैन्य साधन और उन्नत उत्पादन तकनीकी का विकास हुआ। इस्लाम के माध्यम से नई विचारधारा भारत में आगमन हुआ, यानी कि इस्लाम के माध्यम से क्या हुआ था, नई विचारधारा भारत में किसके माध्यम से आया था, तो इस्लाम के माध्यम से नई विचारधारा भारत का, नई विचारधारा का भारत में आगमन हुआ था। ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और पुनः भारत में विशाल साम्राज्यों का गठन संभव हुआ। सांस्कृतिक समन्वय भी हुआ और सामाजिक सामंजस्य भी स्थापित हुआ। यह प्रक्रिया आठवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में पुनः पतनशील अवस्था में आ गई और इसी के साथ दूसरा प्रमुख काल या मध्यकाल का अंत हुआ। आधुनिक काल का प्रारंभ आठवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से हुआ। आधुनिक काल का प्रारंभ कब हुआ? आठर अठारहवीं शताब्दी, ठीक है, यहाँ पे अठारहवीं शताब्दी है, अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से हुआ, जब पश्चिमी देशों के द्वारा नए विचार या और नई प्रशासनिक व्यवहार भारत में लाई गई। इससे क्या हुआ था, शिक्षा, स्वास्थ्य, संचार व्यवस्था एवं उसका आगमन हुआ और विशेष प्रगति हुई। दुर्भाग्यवश क्या हुआ था, दुर्भाग्यवश यह नई प्रशासनिक व्यवस्था विदेशियों द्वारा स्थापित की गई थी, जो हमारे देश के आर्थिक संसाधनों का लाभ प्राप्त कराना चाहते थे। इस व्यवस्था को ही उपनिवेशवाद कहा जाता है, ठीक है। किस व्यवस्था को, जो विदेशों द्वारा जो स्थापित की गई थी आर्थिक संसाधनों की व्यवस्था, उनके द्वारा जो नियम कानून बनाए गए थे, उसे ही क्या कहा, क्या कहा गया था, उपनिवेशवाद कहा गया था।
इसके अंतर्गत किसी उन्नत देश किसी दूसरे कमजोर देश पर अधिकार कर उसका आर्थिक शोषण करता था। स्वाभाविक था कि भारतीयों में इसके विरुद्ध एक चेतना जागी। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से भारत में इस उपनिवेशिक सत्ता के विरुद्ध राष्ट्रीय आंदोलन सक्रिय हुआ, जो सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों से प्रेरित रहा। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिली और एक नया संविधान बना। तो ये तो आप जानते ही हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ था और उसी समय एक नया संविधान बना। इस संविधान के द्वारा जनता को अपने प्रतिनिधियों द्वारा शासन का अधिकार मिला। यही काल भारत के आधुनिक इतिहास का प्रतिनिधित्व करता है। मानव जाति के इतिहास को हम कैसे जानते हैं? तो मानव जाति के इतिहास की जानकारी हमें कई स्रोतों से मिलती है। कौन-कौन से स्रोत हैं देखते हैं। इनमें से एक है स्रोत अतीत में लिखी गई पुस्तकें। ठीक है, अतीत में लिखी गई पुस्तकें। इन पुस्तकों को हम ढूंढकर पढ़ते हैं। अपने राजाओं एवं आम लोगों के जीवन, धार्मिक विचार एवं मान्यता, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा हमें मिलती है। ये पुस्तकें हाथ से लिखित होने के कारण क्या कहलाती है? पांडुलिपि कहलाती है। ठीक है, यहाँ पे इम्पोर्टेंट है पांडुलिपि कैसी पुस्तकों को कहा जाता था? तो हाथ से लिखित होने के कारण उसे पांडुलिपि कहा जाता था या कहा जाता है। ठीक है, ये पांडुलिपियां प्रायः ताड़पत्रों एवं भोजपत्रों पे लिखी जाती थी। ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, बिल्कुल हाईलाइट किया गया है, तो आप इसको नोट कर लेंगे। और बहुत सी पांडुलिपियां अब नष्ट हो चुकी है। कुछ पुस्त कुछ पुस्तकालयों एवं संग्रहालयों में ये सुरक्षित है। पटना के खुदा बख्श लाइब्रेरी, पटना के कहाँ? खुदा बख्श लाइब्रेरी एवं पालीगंज स्थित भरतपुरा के गोपाल नारायण सिंह सार्वजनिक पुस्तकालय में ऐसी अनेक पांडुलिपियां क्या है? सुरक्षित है। तो आपके ये जो BPSC शिक्षक भर्ती जो परीक्षा है तो उसमें बिहार से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके। तो यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट है आपका, यानी भी भी आई है ये। ठीक है, क्या कि पटना के खुदाबख्श लाइब्रेरी कहाँ कहाँ सुरक्षित है एवं पालीगंज स्थित कहाँ? भरतपुरा के गोपाल नारायण सिंह सार्वजनिक पुस्तकालय में ऐसी अनेक पांडुलिपियां क्या है? सुरक्षित है। संग्रहालय और अन्य संस्थाओं में भी आप पांडुलिपियां देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त लिखित स्रोतों में अनेक महाकाव्य, कविताएं एवं नाटक हैं। इनमें से कई संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं, अन्य कहाँ कौन सी भाषा में? प्राकृत, तमिल एवं कन्नड़ में लिखे गए हैं। तो देखिए ताड़पत्रों पे लिखा गया जो पांडुलिपि है वो इस तरह से है, चित्र दिया गया है। और अभिलेख जो होता था वो पत्थरों पे लिखा जाता था, तो ये अभिलेख का चित्र है, ये पत्थर पे लिखा गया है। ठीक है, <coughs> हम अतीत की जानकारी अभिलेखों से प्राप्त करते हैं। ठीक है, अभी तक हमने जाना कि पांडुलिपि से प्राप्त करते थे, अब अतीत की जानकारी क्या है?
अभिलेखों से भी हम प्राप्त करते हैं। अभिलेख पत्थर अथवा धातु के सतहों पे नुकीली औजारों से उत, द्वारा उत्कीर्ण किए होते थे, यानी नुकीली औजार जो होता था उसी से वो लिखा जाता था पत्थरों पे या फिर कह सकते हैं किसी धातु पे। इन अभिलेखों में राजाओं तथा अन्य महत्वपूर्ण लोगों के आदेश और उपलब्धियां वर्णित, इन्हें <clears throat> उपलब्धियां वर्णित रहती थी। इन्हें वैसी ही जगहों पे लगाया जाता था जहाँ पे अधिक से अधिक लोग आते जाते थे, ताकि अधिक से अधिक लोग उसे देख सके और उसमें लिखित आदेशों का पालन कर सके। इसके अतिरिक्त अतीत में बनाई गई एवं इस्तेमाल में लाई गई वस्तुओं में वस्तुओं के माध्यम से भी हम अतीत की जानकारी प्राप्त करने में सफल होते हैं। ऐसी वस्तुओं में पत्थर एवं ईंटों से बनी इमारतें के अवशेष, औजार, हथियार, बर्तन, आभूषण, मूर्तियाँ, चित्र आदि, सिक्के आदि आते हैं। तो आपने सुना भी होगा कि कहीं भी खुदाई उदाई कुछ होता है तो वहाँ पे कुछ पुराने ज़माने की मिलती है, जैसे कि कई बार ईंटें मिल जाती हैं, औजारें मिल जाती हैं, मूर्तियाँ मिल जाती हैं, तो उससे अनुमान लगाया जाता है कि कितना पुराना है और किस काल का है, तो उससे भी एक अतीत की जानकारी हमें मिलती है। ठीक है, ये वस्तुएं पुरातात्विक स्रोतों के रूप में जानी जाती है और यही वस्तुएं क्या है, पुरातात्विक स्रोतों के रूप में जानी जाती है, जो हमें क्या मिलती है, <clears throat> जो वस्तुएं हमें मिलती है, आभूषण कहाँ मिलती है, जैसे जिससे हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो वही क्या कहलाती है, पुरातात्विक स्रोतों के रूप में जानी जाती है। अर्थात काफ़ी प्राचीन होने के कारण इनके अवशेषों को ज़मीन की खुदाई से मतलब ज़मीन की खुदाई कराकर प्राप्त किया जाता है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि खुदाई जब होती है तो वहाँ पे कुछ अवशेष निकलते हैं, जैसे मूर्तियाँ, सिक्के, बर्तन, औजार, ये सब जब निकलता है तो इससे भी अतीत की हमें जानकारी मिलती है और इसे से क्या कहा जाता है, पुरातात्विक वस्तुएं कहा जाता है या पुरातात्विक स्रोत कहा जाता है। ठीक है, और पुरातात्विक वस्तुओं का अध्ययन जो करता है वह व्यक्ति पुरातत्वविद कहलाता है। ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। देखिए, सिक्कों या मुद्रा, सिक्का इस तरह से होता था जिस पे आकृति चित्रित है, ये मुद्रा है <coughs> और ये है मृदभांड यानी मिट्टी के बर्तन है। पुरातात्विक वस्तुओं में जानवरों, पक्षियों एवं मछलियों की हड्डियां भी शामिल है, जिससे अनुमान लगाया जाता है कि अतीत में किस प्रकार के जीव पाए जाते होंगे। ठीक है, अनाज एवं कपड़ों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिससे पता किया जाता है अतीत में लोगों के पास खाने के लिए कौन-कौन से अनाज थे और लोग किस प्रकार के कपड़े पहनते थे। अब यहाँ पे जो भी हाईलाइटेड किया जाता है बुक में तो उसको बहुत ही आपको ध्यान से देखना है कि डॉक्टर स्पूनर ने पटना के कुम्हार नामक स्थान में खुदाई, कुम्हारार नामक खुदाई यानी स्थान पे खुदाई द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य के राजमहल से स्तंभ निकाले हैं।
इस खुदाई में सोने के बैलों के टुकड़े प्राप्त हुए हैं और इसे मगध साम्राज्य की समृद्धि एवं भव्यता पे प्रकाश पड़ता है। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट लाइन क्या आपको मिल गया कि डॉक्टर स्पूनर जो थे पटना के कुमरार नामक स्थान में खुदाई करवाए थे। तो वहाँ पे क्या मिला उनको? चंद्रगुप्त मौर्य के राजमहल के स्तंभ निकाले हैं और इस खुदाई में क्या मिला था मुख्य रूप से? बैलों के टुकड़े, ठीक है। किस, कैसे बैलों के टुकड़े? सोने के बैलों के टुकड़े मिले थे और इसे मगध साम्राज्य की समृद्धि एवं भव्यता पे प्रकाश पड़ता है। मतलब ये पता लगाया जाता है कि उस समय क्या थी उनकी समृद्धि, क्या थी वे, मतलब भव्यता की थी, उनका क्या राज था, उसके बारे में पता चलता है क्योंकि सोने की बैलों के टुकड़े मिले हैं, है ना। इस तरह पांडुलिपियाँ अभिलेखों, सिक्कों तथा पुरातत्व से संबंधित अन्य स्रोतों के आधार पर पुरातत्वविद एवं इतिहासकार अतीत का अध्ययन करते हैं और इन्हीं स्रोतों के माध्यम से वे अतीत की व्याख्या करते हैं। सिक्के शासकों द्वारा जारी किए जाते थे, ये भी इम्पोर्टेंट है। सिक्के किसके द्वारा जारी किए जाते थे? तो शासकों के द्वारा जारी किए जाते थे, जिस पर जिस पर क्या है, जिस पर राजकीय चिन्ह, धार्मिक चिन्ह या कोई लिपि अंकित होती थी। सिक्कों का अध्ययन मुद्राशास्त्र कहलाता था और सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? मुद्राशास्त्र कहलाता है, ठीक है। खुदाई में मिली वस्तुओं के विश्लेषण के समय का निर्धारण करना बहुत महत्वपूर्ण है। वैसे तो समय का निर्धारण के लिए कई विधियां अपनाई जाती है, लेकिन जो सामान्यतः प्रचलित है वह है रेडियो कार्बन विधि। तो ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि समय निर्धारण के लिए कौन सी विधियां अपनाई जाती है जो प्रचलित है, तो रेडियो कार्बन विधि चौदह पद्धति, ठीक है। तो रेडियो कार्बन विधि क्या है इसको जानते हैं। तिथि का निर्धारण कि यह काम भौतिक शास्त्री करते हैं। सारी वस्तुओं में एक प्रकार का रेडियोधर्मी पदार्थ होता है जो कार्बन चौदह कहलाता है। रेडियोधर्मी वे पदार्थ होते हैं जिनमें से निश्चित दर में छोटे-छोटे कण निकलते हैं। जब मनुष्य, पशु या पौधा जिंदा होता है तब वह जिस मात्रा में वायुमंडल से कार्बन फोर्टीन लेते हैं उसी मात्रा में वे रेडियोधर्मिता के कारण मरने के बाद उसे खो देते हैं और जब कोई मर जाता है तब वह वायुमंडल से कोई कार्बन फोर्टीन नहीं लेता है, ठीक है। यद्यपि वह इसे एक निश्चित दर पे खोता रहता है और भौतिक शास्त्री इसी निहित कार्बन फोर्टीन की मात्रा का पता लगाकर उस जीव की आयु निश्चित करते हैं। तो ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए लाइन। चलिए, तिथियों का मतलब क्या होता है? तो प्राचीन काल में हमारे देश में तिथियों की गणना विक्रम संवत एवं शक संवत के आधार पर होती थी, लेकिन अब पूरे विश्व में एक मानक के रूप में तिथियों की गणना मुख्यतः ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म तिथि से मानी जाती है। इसमें ईसा मसीह के जीवन को शून्य वर्ष माना जाता है। ईसा मसीह के जीवन को शून्य वर्ष माना जाता है। उनके जन्म के पूर्व की सभी तिथियों के आगे अंग्रेजी में बीसी और हिंदी में ईसा पूर्व लिखते हैं, ठीक है, समझ में आई।
क्या समझ में आई? उनके जन्म के पूर्व की जितनी भी तिथियां है उसके आगे क्या लिखा आता है? बीसी। बीसी का मतलब क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, एसएससी के एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो बीसी, बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, ठीक है। और हिंदी में ईसा पूर्व यानी ईसा पूर्व अर्थात ईसा पूर्व लिखते हैं। यानी कि जो जन्म के पूर्व, ईसा मसीह के जो जन्म के पूर्व की जो तिथियां हैं उसे बिफोर क्राइस्ट यानी बीसी कहते हैं, और बाद वाला जो लिखते हैं और हिंदी में ईसा पूर्व लिखते हैं। अंग्रेजी में बीसी लिखते हैं और हिंदी में ईसा पूर्व लिखते हैं। समझ में आई? ईसा के जन्म के पहले की जो तिथि है अंग्रेजी में उसे बीसी लिखते हैं यानी बिफोर क्राइस्ट लिखते हैं और हिंदी में ईसा पूर्व लिखते हैं। इसी प्रकार ईस्वी की शुरुआत उनके जन्म के वर्ष से है। यदि कहीं 2009 ईस्वी यानी कि एडी, एडी का फुल फॉर्म क्या होगा? एनो डोमिनी, ठीक है, लिखा देखते हैं तो इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के बाद के 2009 में वर्ष से है। इसी प्रकार यदि वह 2500 ईसा पूर्व लिखा हुआ मिलता है तो इसका अर्थ है ईसा मसीह के जन्म के 2500 वर्ष पहले का समय है। तो अंग्रेजी में बीसी लिखते हैं ईसा मसीह के पूर्व की सभी तिथियों में, यानी उनके जन्म से पहले का जो माना जाता है बीसी लिखते हैं, और बाद में यानी बाद में तो ईस्वी पूर्व होता ही है, लेकिन हिंदी में ईसा पूर्व लिखते हैं, ठीक है। तो बीसी और ईसा पूर्व ये समझ लीजिएगा अच्छे से, यानी अंग्रेजी में बीसी लिखा जाता है और हिंदी में ईसा पूर्व लिखा जाता है। और उनके जन्म के बाद की जो होती है तिथियां, यानी कि इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के बाद यानी 2009 में वर्ष से, इसी प्रकार यदि वह 2500 ईस्वी पूर्व लिखा हुआ है, ईसा पूर्व लिखा हुआ है, तो इसका अर्थ है कि ईसा मसीह के जन्म के 2500 वर्ष पहले का समय है। तिथि निर्धारण को इस ग्राफ से समझा जा सकता है। अब देखिए ग्राफ से, इस ग्राफ से समझ सकते हैं इसको। ईस्वी पूर्व यानी बीसी ईसा मसीह के जन्म, ईसा मसीह का जन्म और सन ईस्वी यानी कि एडी, सन ईस्वी यानी कि एडी, एडी का फुल फॉर्म क्या हुआ था? एनो डोमिनी, ठीक है, एनो डोमिनी, बीसी का बिफोर क्राइस्ट। ये भी यहाँ पे दिया गया है, इसको देख लीजिएगा ध्यान से, हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब देखते हैं भौगोलिक पृष्ठभूमि क्या क्या है। तो प्राचीन काल से लेकर अब तक भारत के इतिहास को समझने के लिए सर्वप्रथम उसकी भौगोलिक रूपरेखा की जानकारी आवश्यक है। भौगोलिक दृष्टि से यानी भौगोलिक दृष्टिकोण से भारत को मुख्यतः चार भागों में बांटा जा सकता है। पहला है उत्तर के पर्वतीय प्रदेश जो तराई के जंगलों से प्रारंभ होकर हिमालय के शिखर तक फैले हुए हैं। इसमें कश्मीरी, कांगड़ा, कुमायूं और सिक्किम के प्रदेश सम्मिलित है। दूसरा है कि उत्तर का मैदान जो अपनी उपजाऊ भूमि और अधिक पैदावार के लिए प्रसिद्ध है, इसमें सिंधु, गंगा, यमुना और सहायक नदियां से सिंचाई का काम होता है। यह देश का सर्वाधिक उपजाऊ क्षेत्र है। तीसरा है दक्षिण के पठार के अंतर्गत उत्तर में नर्मदा एवं तप्ती नदी बहती है। ये भी इम्पोर्टेंट है सभी लाइनें, ठीक है। वैसे क्वेश्चन आंसर तो आपके पास आएंगे ही, फिर भी आप इसे ध्यान से पढ़ेंगे भी और सुनेंगे भी, और हो सके तो आप लोग किताबें भी खरीदें, उससे भी पढ़िए।
दक्षिण के पठार के अंतर्गत उत्तर में नर्मदा एवं तप्ती नदी बहती है। इसी भाग में विंध्य तथा सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं जो उत्तर भारत को दक्षिण भारत से पृथक करती है। चौथा है कि सुदूर दक्षिण के मैदान में गोदावरी तथा कृष्णावती, कृष्णा तथा कावेरी के उपजाऊ डेल्टा वाले प्रदेश मिले हुए हैं। ये चित्र दिया हुआ है भारतीय उप महाद्वीप का। भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी सीमा में स्थित पर्वत श्रृंखला भारतीय उपमहाद्वीप को पश्चिमी तथा मध्य एशिया से अलग करती है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन आपके लिए है कि भारत भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत श्रृंखला भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमी तथा मध्य एशिया को अलग करती है। लेकिन इन पर्वतों में अनेक दर्रे, दर्रे का मतलब रास्ते, ये भी पूछा जा सकता है आपसे, दर्रे का मतलब क्या होता है, जैसे खेवर, बेलन और गोमल दर्रा। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, कौन कौन सा दर्रा है, खेवर, बेलन, बोलन और गोमल दर्रा। इन दर्रों के माध्यम से भारत के संपर्क, भारत का संपर्क अफगानिस्तान से तथा ईरान से बना रहता है। तो आपसे क्वेश्चन में ये भी पूछा जा सकता है कि खेवर, बोलन और गोमल दर्रा से, यानी कि इन दर्रों के माध्यम से भारत का किस और भारत और किस में संपर्क बना हुआ रहता है, तो अफगानिस्तान तथा ईरान से। ठीक है, दर्रे पहाड़ियों के बीच के संकरे रास्ते होते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में ही मेहरगढ़ जैसे स्थान है जहां लगभग 6000 ईसा पूर्व में लोगों ने सबसे पहले सबसे पहले क्या गेहूं जो गेहूं तथा जौ जैसी फसलों का उपजाना आरंभ किया। सबसे पहले कौन सी फसल, सबसे पहली कौन सी फसल, सबसे पहली गेहूं तथा जौ जैसी फसलों का उगाना इन्होंने यानी उपजाना प्रारंभ किया। भेड़ बकरियों तथा गाय बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ठीक है, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में ही सिंधु एवं सहायक नदियां बहती है। सहायक नदियां आगे चलकर एक बड़ी नदी में मिल जाती है। लगभग सैंतालीस सौ यानी पच्चीस सौ ईसा पूर्व साल पहले इन्हीं नदियों के किनारे नगरीय सभ्यता का विकास हुआ। उपमहाद्वीप के उत्तर पूर्व में गारो, खासी, जयंता, मिसमी और नागा पहाड़ियां हैं। इन पहाड़ियों के नाम पर ही यहाँ के आदिवासी मानव समूह की पहचान है। भारतीय उपमहाद्वीप के बीच विंध्य पर्वत विभाजक रेखा है। विंध्य के दक्षिण में ब्रह्मगिरी स्थल पर लगभग तीन हजार साल पहले लोगों ने महापाषाणी संस्कृति का निर्माण किया। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, महापाषाणी संस्कृति का निर्माण कब हुआ था, तो तीन हजार वर्ष पहले लोगों ने किया था। कहाँ पे? विंध्य के दक्षिण में ब्रह्मगिरी स्थल पे लगभग, ठीक है, <clears throat> तीन हजार पहले। महापाषाणी संस्कृति में मृतकों को दफनाकर उसे चारों तरफ बड़े बड़े पत्थर गाड़ दिए जाते थे। तो ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि किस मतलब कौन से समय में ऐसा हुआ था कि मृतकों को दफनाकर चारों तरफ बड़े बड़े पत्थर गाड़ दिए जाते थे, तो महापाषाणी संस्कृति में, ठीक है।
विंध्य पहाड़ियों के उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी के पश्चिम में गंगा एवं उसकी सहायक नदियां बहती है। विंध्य पहाड़ियों के उत्तर में स्थित कोलडीहवा एवं चोपानी मंडो ऐसे स्थल है जहां सबसे पहले चावल धान उपजाया जाता था। ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। उत्तर भारत में बहने वाली गंगा नदी दक्षिण यानी उत्तर भारत में बहने वाली नदी गंगा के दक्षिण का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध के नाम से जाना जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट है, जाना जाता था। यहाँ के शासक बहुत ही शक्तिशाली थे और यहाँ उन्होंने विशाल साम्राज्य की स्थापना की। भौगोलिक रूपरेखा के इसी विवरण से स्पष्ट है कि इस उपमहाद्वीप में यद्यपि अलग अलग क्षेत्रों में लोग अपने अपने ढंग से मानव समाज का निर्माण कर रहे थे, परंतु ये कभी भी एक दूसरे से अलग नहीं रहे। ये लोग ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तानों, नदियों तथा समुद्रों में जोखिम उठाकर एक दूसरे के क्षेत्र को अपना एक दूसरे क्षेत्र में यात्रा करते थे और उपयोगी वस्तुओं का विनिमय यानी कि विनिमय का अर्थ होता है खरीद बिक्री, ठीक है, करते थे। इसके अलावा लोगों को शिक्षा देने के लिए धार्मिक गुरु हमेशा भ्रमण करते रहते थे। यहाँ तक कि भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर के लोगों भी यानी खे <coughs> खेवर, बेलन एवं गोमल रास्ते से, कौन सी रास्ते थी भाई, एक मिनट, खेवर, हाँ खेवर, यहाँ पे थोड़ा सा मीटा हुआ है, खेवर, बोलन एवं गोमल के रास्ते से भारत आते रहे। इस आवागमन में हमारी सांस्कृतिक परंपरा समृद्ध हुई। देश का नाम अब देख लेते हैं, <clears throat> यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा आपका। हम अपने देश के लिए प्रायः इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला। इंडिया शब्द कहाँ से निकला? इंडस से निकला है, जिसे संस्कृति में यानी संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। संस्कृत में क्या कहा जाता है? सिंधु कहा जाता है। लगभग 2500 वर्ष पहले उत्तर पश्चिमी की ओर आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंदोस, सिंधु को क्या कहा? हिंदोस अथवा इंडोस कहा और इसी नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। फारसी में यही शब्द हिंदी एवं हिंदुस्तान जैसे आदि नामों की उत्पत्ति का कारण था। इसी तरह एक दूसरी मान्यता के अनुसार इस देश का नाम भारत यानी भरत नामक मानव समूह के नाम पे पड़ा, जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में रहते थे। तो इसका उल्लेख हमें ऋग्वेद के लगभग 1500 ईसा पूर्व में मिलता है। तो यहाँ से इम्पोर्टेंट बहुत सारा है कि भारत का नाम कौन सा नाम किस कारण से पड़ा, ये पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। अतः प्राप्त स्रोतों एवं साक्ष्य के आधार पर आप प्राचीन भारत के इतिहास को आगे अध्याय में पढ़ेंगे। प्राचीन भारत में प्राचीन काल में भारत में मानव जीवन कैसा था, प्रारंभिक समाज कैसा था, इसकी क्रमिक विकास कैसे हुआ, यह सब अब अगले अध्याय में पढ़ेंगे। तो आज की क्लास जो है यहीं पे समाप्त होती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत सारी बातें समझ में आई होगी और आपने नोट भी किया होगा, एक शॉर्ट नोट्स आपका तैयार भी हो गया होगा और बहुत जल्द हम लोग क्वेश्चन आंसर भी करेंगे।
तो आप लोग घबराए नहीं, घबराए नहीं, ठीक है। अपनी तैयारी करते रहें इसी तरह और जुड़े रहिए हमारे साथ। अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक कमेंट से मुझे काफ़ी खुशी मिलती है। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।